Hello everyone, welcome back to my channel Poonita's kitchen. मैं हूं पुनीता। तो
आज मैं आपको Aloo Bread Pakora बनाना बताऊंगी, जिसको बनाने के लिए आपको कुछ भी सामान बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं है। बस झट से किचन में जाएं और किचन में रखे सामान से ही अपनी फैमिली के लिए मार्केट से भी अच्छा ब्रेड पकौड़ा बनाकर उनको खिलाएं।
तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी को शुरू करते हैं।
Aloo Bread Pakora बनाने के लिए सबसे पहले हम स्टफिंग तैयार करेंगे। उसके लिए हमने लिया है एक पैन और पैन में ऐड किया है हमने दो से तीन टेबल स्पून ऑयल। और जैसे ही तेल हल्का सा गर्म हो जाएगा तब हम उसमें ऐड कर देंगे हाफ टी स्पून जीरा। जीरा के ब्राउन होते ही हम ऐड करेंगे एक मीडियम साइज की फाइनली चॉप की हुई प्याज। प्याज को हल्का सा फ्राई कर लेंगे और उसके बाद हम ऐड करेंगे दो फाइनली चॉप की हुई हरी मिर्च। इनको भी थोड़ा सा भून लेंगे एक से दो मिनट के लिए, ज़्यादा नहीं पकाना है, बस एक से दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए अब हम ऐड करेंगे सूखे मसाले। हाफ टी स्पून डाल देंगे हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून नमक या फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग, हाफ टी स्पून डालेंगे हम चाट मसाला। इससे मसाले का फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आएगा। तो बस अब इनको हम मिक्स कर लेंगे और सूखे मसाले डालते हुए आप फ्लेम को लो रखें, नहीं तो मसाले जल जाएंगे। ये लिए हैं मैंने दो मीडियम साइज के आलू, इनको मैंने उबाल के मैश कर लिया है, डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। तो ये देखिए हमारी स्टफिंग अच्छे से मिक्स हो गई है। इसको एक दो मिनट के लिए हम भून लेंगे। अब ऐड कर देंगे इसमें हरा धनिया, मिला देंगे इसको भी और आधा मिनट के लिए और फ्राई करेंगे लो फ्लेम पर। तो ये देखिए हमारी स्टफिंग बनकर हो गई है तैयार। अब हम चलते हैं अगले प्रोसेस में। अब हम लेंगे एक बाउल। बाउल में ऐड करेंगे हम एक कप बेसन। बेसन को मैंने छान लिया था। अब डालेंगे कुछ सूखे मसाले। हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून हम ऐड करेंगे इसमें अजवाइन। अजवाइन को ऐसे हाथों पे लेंगे और हल्का सा क्रश करेंगे, इससे इसका फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आएगा। वन पिंच के करीब हम ऐड करेंगे इसमें बेकिंग सोडा। अब हम इसमें पानी को थोड़ा-थोड़ा डालकर मिक्स करते हुए रनिंग कंसिस्टेंसी का बैटर बनाकर तैयार कर लेंगे। पानी हमें एकदम से ज़्यादा नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके ही ऐड करेंगे और अच्छे से विस्कर की हेल्प से इसको मिक्स करेंगे या फिर आप चम्मच से भी इसको मिक्स कर सकते हैं। तो ये देखिए बैटर अभी थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है। अभी हम इसमें थोड़ा सा पानी और डालेंगे, बस एक से दो छोटे चम्मच। फिर से मिक्स करेंगे अच्छी तरह से।
तो ये देखिए हमारा बैटर बनकर तैयार हो गया है। ये देख सकते हैं आप। बैटर बनाने के लिए मैंने एक कप पानी लिया था, उसमें से ये इतना पानी बचा है। अब हम लेंगे चार वाइट ब्रेड। आप चाहे तो ब्राउन ब्रेड का भी यूज कर सकते हैं। अब हम ब्रेड की स्लाइस पर हमने जो स्टफिंग तैयार की है वो रख लेंगे। आप चाहे तो स्टफिंग को चम्मच से या फिर हाथ से स्प्रेड कर दें इस तरह से। ये देखिए, अब हम दूसरी ब्रेड को ब्रेड की स्लाइस के ऊपर रखकर हाथ से प्रेस कर देंगे ताकि ये अच्छे से एक दूसरे से आपस में चिपक जाए। बस इसी तरह से हम दूसरी ब्रेड भी तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए हमारी दोनों ब्रेड बनकर हो गई हैं तैयार। अब हम इनको फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए मैंने ऑयल पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था। जब तेल गर्म हो जाए तब बैटर को एक बार चम्मच से चला लेंगे। अब एक स्टफिंग वाला ब्रेड लेकर बैटर में डालकर अच्छी तरह से डिप करके गर्म ऑयल में डाल लें। ये देखिए इस तरह से हमें ब्रेड को बेसन में डिप करना है और बहुत केयरफुली तेल में डालना है क्योंकि तेल बहुत ज़्यादा गर्म है।
पकौड़े के ऊपर हम छलनी से इस तरह से तेल डालते जाएंगे ताकि ये इधर से भी अच्छा सा सिक जाए और फ्लेम को मीडियम रखेंगे।
बस अब हम ब्रेड को दोनों साइड से गोल्डन और क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा पकौड़ा बनकर तैयार हो गया है। देख सकते हैं आप, जो हमने इसमें बेकिंग सोडा यूज किया था उसकी वजह से ये बहुत ही फूला हुआ बनाया है, जैसे कि मार्केट में मिलता है। ये देखिए, बस अब हम इसको निकाल लेंगे एक पेपर टॉवल पर, जिससे कि इसका एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। तो बस इसी तरह से हम दूसरा ब्रेड पकौड़ा भी फ्राई करके तैयार कर लेंगे।
देखिए फ्रेंड्स, बस हम ब्रेड की दूसरे वाली स्लाइस को भी लेंगे और बेसन में डिप करके अच्छे से हम इसे फ्राई कर लेंगे। ये देखिए।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा दूसरा पकौड़ा भी बनकर तैयार हो गया है। अब मैं आपको इसको काट कर दिखाऊंगी। ये देखिए, आप इसको ऐसे ही कट करके सर्व करें। तो ये देखिए फ्रेंड्स, लग रहा है ना बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा यम्मी और डिलीशियस। तो बस फ्रेंड्स, हमारे ब्रेड पकौड़े बनकर तैयार हैं। आप ब्रेड पकौड़ों को चाय के साथ या टमाटो केचप या फिर खट्टी मीठी चटनी के साथ या फिर ग्रीन चटनी के साथ इंजॉय करें। ये आपको और आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएंगे। तो आप भी इस बरसात में आलू के ब्रेड पकौड़े बनाइए और इन्जॉय कीजिए। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की रेसिपी कमेंट करके ज़रूर से बताएं। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching.